दुष्कर्म के आरोप में जेल में बंद CHINMAYANAND और उनसे रंगदारी मांगने की आरोपी छात्रा की जमानत अर्जी पर आज सुनवाई है। दोनों ही पक्ष राहत मिलने की उम्मीद लगा रहे हैं। अगर ऐसा नहीं होता है तो हाईकोर्ट में अपील भी कर सकते हैं। CHINMAYANAND को एसआईटी ने 20 सितंबर को गिरफ्तार कर जेल भेजा था। उनकी ओर से जिला जज की अदालत में जमानत अर्जी जो है वो दाखिल की गई, जिस पर आज सुनवाई होनी है। वहीं CHINMAYANAND से रंगदारी मांगने के आरोप में छात्रा को 25 सितंबर को गिरफ्तार किया गया था। उसके वकील ने भी जमानत के लिए अर्जी दाखिल की है, उस पर भी कोर्ट में आज सुनवाई होनी है। तो CHINMAYANAND और CHINMAYANAND से रंगदारी मांगने के आरोप में गिरफ्तार छात्रा दोनों की आज जमानत अर्जी पर सुनवाई होनी है कोर्ट में। और देखने वाली बात है, दोनों उम्मीद कर रहे हैं कि उन्हें राहत मिलेगी। अब राहत मिलती है या नहीं, नहीं तो हाईकोर्ट का रुख भी कर सकते हैं।